हलो फ्रेंड नमस्ते स्वागत है मेरा एक और नए वीडियो में तो दोस्तो आप लोग कैसे हो उमीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ और जितने भी मेरे फ्रेंज मेरे भाई बहन हैं उन सभी को धेश सारा प्यार तो दोस्तो जर्श्ट मैं अभी नहा के आई हूँ और दोस्तो मैं कुछ भी काम करती हूँ वो जल्दबाजी ही करती हूँ जल्दी ही करती हूँ क्योंकि मेरे पास आराम से काम करने के लिए टायम ही नहीं रहता है और दोस्तो मैं घर काम भी करती हूँ वीडियो बनाती हूँ और बच्चे को भी और दोस्तों मैं बिस्किट खा रही हूं मेरी गोल्ड और दोस्तों ये मेरी बेती का बिस्किट है इसको दुकान से लेके आया है उसके पापा तो मैं इसको निकाल के खा रही हूँ क्योंकि दोस्तों मेरा मतला बहुत कुछ खाने का मन होता है कुछ-कुछ ऐसे तो घर में कुछ रहता है खाने वाला चीज तो मैं उसको निकाल के खाती हूँ और दोस्तों ये है लाओ इसको म मेरी बेटी उड गाई है और यह रो रही थी ऊड़ के देखिये दोस्तों यह डेकी देख लिजीए दोस्तों यही देकी में पहले के लोग धान कुट के खाते थे क्योंकि उस समय स tatis वगे रखा यह सब का सुइधा नहीं थे तो देखिये दोस्तों जाता को दरते हैं डाल बनाते हैं कि खाने के लिए और चामल पिसके खाटे थे रोतीज तो अब इसका उंपयोंग ज्यादा नहीं होता है और इधर मेरी बेटी रो रही है दोस्तों कि इसको मच्छर काट रहा है देखिए दोस्तों इधर मम्मी घास उखाड रही है नहीं उखाड रहा है क्या पेड़ है मेरे को नहीं पता उखाड रही है ताकत लगा रही है बड़ा मुश्किल से उखाडी वो और इधर अच्छा बारिस हो रही है जस्ट अभी स्टार्ट हुआ है दोस्तों एक अपता हो गया था बारिस नहीं हो रहा था तो बहुंच ज्यादा गर्मी लग रहा था और अभी पानी गीर है तो अच्छा लग रहा है थोड़ा गर्मी से रहात मिला दोस्तों तो देखिए दोस्तों इधर गा बाइबल को बांध रहे हैं देख लिजिए दोस्तो आज का वीडियो यही एंड करती हूं क्यूंकि दोस्तो आज बहुंच ज़्यादा पानी गीर रहे और लैन भी नहीं है दोस्तो और मोबैल में चार्ज अभी कम है तो मैं ज्यादा लंबा वीडियो नहीं बना पाऊंगी तो दोस्तो उसके लिए मैं चामा चाहती हूं आप लोगों से अगर दोस्तो मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक सस्क्राइब कीजिएगा और जो भी मेरे वीडियो में नहीं आए हैं वो लोग भी लाइक सस्क्राइब कीजिएगा दोस्तों और अगर मुझे से कुछ भी प्रकार की गल्पी हो जाए या फिर मेरा वीडियो में कुछ भी प्रकार की आप लोगों को गल्पी दिखाई दे तो आप लोग फ्लीश मुझे बताईएगा जिसे कि मैं अपनी गल्पी सुधार सकूँ तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही दप्चक के लिए बाई बाई और आप लोग भी अपना ख्यार रखिएगा दोस्तों